वेलकुम बैक तु माई चैनल मेरा नाम प्रित्ति वाली हो आज मैं आप लोगदा सेयर करने वाली हूं कॉलेज गर्स के लिए बहुत ही अमेजिक हैस्तायल्स जो की बहुत ही सिंपल है बहुत ही इजी है बहुत ही स्थाइलिस्ट लगेंगे तो वीडियो को स्केप मत वीडियो पसंद आया चैनल अच्छी लगे तो लाइक कर भीजेगा सब्सक्राइब कर लिजेगा और बैल एकन को प्रेश कर लिजेगा ताकि उस चैनल का भी जो भी नोटिफेकिशन हो आप लोगों के फोन स्क्रीन पे तो हो पाए तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं इंस्टाइड प्ली तो फर्स्ट एरस्टाइल के लिए मैं या पे मिडेल से पार्टिंग कर रही हूं आप चाहो तो साइट साइब भी कर शकते हो पर यह सब्सक्राइब के साथ ज्यादा ची लगेगा तो simply इस तरीके से middle parting की है मैंने यहां से थोड़े से hair लेने हैं college going girls के लिए jeans top के लिए hair style best रहेगा तो इस तरीके से three layers निकाले हैं अब simply इसको उल्टी जो french होती हो इस तरीके से बनाना है थोड़ा थोड़ा hair लेते जाना है दुन साइड से और थोड़ा tightly बनाएगा लूज मत किजएगा तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा एड़ करते जाए hair और bride को बनाते जाएगा और जो हमारी लाइन है इसी लाइन के से touch होते वे layer लेके जाना है तो आपके जाएगा जाएगा ना है और जाएगा ना है तो आपके जाएगा इसी लाइन है पांपकर देगा है इसको सिल्प्ली चोटी की तरह गूथ लीजिए गूथने के बाद से थोड़ा थोड़ा इसको लेश को खीछते जाए ताकि थोड़ा बालों में वाल्यूम देखे और जो आपका हैरस्टाइल है उसका लुक अच्छे से आये पुरा एंड तक खीछ लेना है अब इसको गूथ के और यहां पर एक रबर्ड बैंड या खिलिक से आप सेट कर लीजिए ताकि यह आपका खुल ना जाए शेम इसी तरीके से आपको इस साइड भी गूथ लेना है यह दूसरी साइड भी बना लिया है अब इन दोनों ग्राइड को यहां पर लाकर क्लचर की मदब से सेट कर लीजिए और बाकी सारे बालों को एक पोनी बनाएंगे हाई पोनी अच्छे में कॉम करके बैक साइड में लेके जाएंगे दोनों साइड से इसके बास इसको ओपन करेंगे और यह दोनों यह को पोनी के साइड कर लेंगे और एक जबट बैंड से इसको टाइड कर लेंगे उसके बास से जो आपने क्लिप लगाए थी उसको निकाल लेंगे और सिंपली जो आपने एक प्रैड बनाए थी इसको पोनी के चारत्रफ लपेट के यू पिन से अपने टिक टैक क्लिप जिससे भी आपको ईजी हो उससे आप इसको सेट कर लोगे और यह हमारा फॉर्स्ट एरस्ट्राइंग कंप्लीट हो गया है तो यह काफी अच्छा लगता है टीनेजर्स पे और कॉलेज गल्स के लिए लेयर्स आप निकाल सकते हो अच्छा लगता है काफी अच्छा लगता है काफी स्टाइलिक दिखता है और आपके लेयर्स कटे हुए हैं जैसे उपर से एक्दम ब्राबर दिख रहे हैं तो और भी प्यारा लगेगा और अच्छा लिखेगा अच्छा लगेगा तो इस तरीके से मैंने हैर लिया है थोड़ा सा और थोड़ी दूरी पर यहां पर एक रबड लगा लेंगे इसमें एक हॉल करेंगे इस तरीके से और इसके अंदर से उपर की तरफ से नीचे की तरफ ले जाते हुए इस लेयर को खीच लेंगे और कुछ इस तरीकी का लुक आ जाएगा यहां पे लगाने के बाद से सेम इसको भी उपर की तर्स नीचे की तर्स लेके जाएंगे और इस तरी के से कर लेंगे उसके बाद से साइड वाले हेर्स को सिंपली ट्विस्ट करेंगे और उपर तक लेके आएंगे और यहां पर टिक टेक क्लिप से सेट कर देंगे दूसी सैट से भी सेम इसी तरी के से ट्विस्ट करेंगे यहां तक ट्विस्ट करके लाएंगे और इसको टिक टेक क्लिप से सेट करेंगे बाकि सारे हेर्स को एक साथ लेके एकदम हाई पोनी बनाएंगे और यह जो हमारा हेर का रबड था इसको पीछे तक खीच के ले जाएंगे दोनों साइट से और यहां पर एक रबड बेंट लगा देंगे अब जितने भी क्लिप और रबड हैं उनको निकाल देंगे हलका हलका यह जो आपने बनाया था इसको खीच लेंगे ताकि इसका जो लुक था वो पर दिखे और यह स्टाइल बिगड़े ना इसके बासे थोड़ा सा लेयर लेंगे बालु का और दबड बैंड के चादो पर लपीड देंगे ताकि जो जो जबड बैंड हो घ्र अच्छे से और बैक साइड में ले जाके यूपीन टिक टेक लिफ जिससे भी आपको है उससे आप कर लिजेगा और यह हेरस्टाइल का फाइनल लुक है तो आज का हेरस्टाइल का है दो ब्रूटफुल पोनी टेल हेरस्टाइल और काफ़ी अच्छा दिखता है और बहुत इजी भी है अपना नाम से बना लोगा है थोड़ा सा स्टायलिस लुक भी मिल जाएगा आपको तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे नेक्ट वीडियो के साथ तब तकी अपना ख्याल रखी और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते लिए ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो आप लोग के लिए ले कर आप हूं लिए लिए डिया आज़ियो को सकेट लिएगा इन की अच्छी लगेगा ऊपलोड करते हैं दो बीडियो को सब्सक्राइब कर लिए न को प्रेश कर लिए और अन्युक्ट कर लिए एक नीचनल अपन के लिए कर लिए ताकि उस चैनल नोटिशन होसे चानल को आप लोगों के करते हैं 40 रखनेत को शाय को सब्सक्राइब कर तो फिर्फ है निंट्स टायल के से मिद्ट पार्टिग थे रहे हैं लेसं को तो इस तरीके से 3 layers निकाले हैं अब simply इसको उल्टी जो फ्रेंच चोटी होती है उस तरीके से गनाना है थोड़ा थोड़ा hair लेते जाना है दोनों साइड से और थोड़ा tightly बनाएगा लूज मत किजिएगा तरीके से थोड़ा थोड़ा एड़ करते जाहिए और ब्राइड को बनाते जाहिए और जो हमारी यह लाइन है इसी लाइन के से टाच होते हुए layer लेके जाना है आपके तरीके से अब्राइड लेके जाना है आपके जाना है यह लेके दिए इसको फिल्पली चोटी की तरह गूथ लीजिए गूथने के बाद से थोड़ा थोड़ा इसको खीछते जाईए ताकि थोड़ा बालों में वाल्यूम देखे और जो आपका हेरस्टाइल है उसका लुक अच्छे से आए पुरा एंड तक खीछ लेना है अब इसको गूथ के और यहां पर एक रबर्ड बैंड या क्लिक से आप सेट कर लीजिए ताकि यह आपका खुल ना जाए शेम इसी तरीके से आपको इस साइड भी गूथ लेना है तो यह दूती साइड भी बना लिया है अब इन दोनों ग्राइड को यहां पर लाके क्लचर की मदब से सेट कर लीजिए और बाकी सारे बालों को एक पोनी बनाएंगे हाई पोनी अच्छी से कॉम करके बैक साइड में लेके जाएंगे दोनों साइड से लोके हई इसके वाजने इसको ऊपन करेंगे और यह दोनों रियार्ज को पोनी के साथ अज्ट कर लेंगे और एक जबर्ट बेंड से इसको टाइट कर लेंगे उसके बाद से जो आपने क्लिप लगाई थी उसको निकाल लेंगे और सिंपली जो आपने एक प्राइट बनाई थी इसको पोनी के चारत्रफ लपेज के यूपिन से तिक टेक लिप जिससे भी आपको ईजी हो उससे आप इसको सेट कर लोगे और यह हमारा फॉर्स्ट एरस्टांग कंपलीट हो गया है तो यह काफी अच्छा लगता है टीनेजर्स पे और कॉलेज गल्स के लिए लेजर्स आप निकाल सकते हो और कुछ इससरी की तर लुकाएगा इसने अच्छाइब के तरफ काफी अच्छा लगता है काफी स्टाइलिस दिखता है और आपके लेजर्स कटे हुए हैं जैसे उपर से एर एकदम बराबर दिख रहे हैं तो और भी प्यारा लगेगा और अ आपकेंदे हैस्टाइल में भी मैं बीच की पार्टिंग निकाल दी हूँ है यह न्यू मैरेड वुमेन है तो उन पर भी काफी अच्छा लगए पहले बाला जो हैस्टाइल पताया तो भी अच्छा लगेगा तो इस तरीके से मैंने हैर लिया है थोड़ा सा और थोड़ी द अच्छा ले जाते हुए इस लेयर को खीच लेंगे और कुछ इस तरीकी का लुक आ जाएगा यहां पर इसी तरीके से लेयर लेना है और यहां पर भी एक जबड़्वेंड लगा लेंगे अच्छा लगाने के बासे सेम इसको भी उपर की तरस्ते नीचे की तरस लेके जाएंगे और इस तरीके से कर लेंगे उसके बासे साइड बाले हेर्स को सिंपली ट्विस्ट करेंगे और उपर तक लेके आएंगे तक तक ट्विस्ट करके लाएंगे आछत और इसको टिक-टैक लिप से से चैट करेंगे बाकि सारे रेस को एक साथ लेके ईगडम हाई पोनी बनाएंगे और यह जो हमारा हेर का जबर था इसको पीछे तक खीच के ले जाएंगे दोनों साइट से और यहां पर एक जबर मेंट लगा देंगे अब जितने भी क्लिप और जबर हैं उनको निकाल देंगे हलका हलका यह जो आपने बनाया था इसको खीच लेंगे ताकि इसका जो लुक था वो प्रोपर दिखे और यह स्टाइल बिगड़े ना इसके बाद से थोड़ा सा लेयर लेंगे बालों का और दबर बेंड के चारव पर लपीड देंगे ताकि जो दबर बेंड है वो हमारा राइड हो जाए अच्छे से और बैक साइड में ले जाके यूपीन टिक टेक लिफ जिससे भी आपको है उससे आप कर लिजेगा और यह हैरस्टाइल का फाइनल लुक है तो आज का हैरस्टाइल था दो ब्रूडफुल पोनी टेल हैरस्टाइल फोर कॉलेज गर्स के लिए दो बहुत ही सुन्दर और आ तो बहुत इजी भी है अपा नाम से बना लोगा थोड़ा सा स्टाइलिस लूप भी मिल जाएगा आपको तो आज के लिए इतना ही पिलेंगे नेक्स वीडियो तब तक लबना ख्याल लखी और मुझे ऐसी सपोर्ट करते रिये ताकि मैं और भी अच्छी अच्छी वीडिय आपको निकाल दीजियेगा लेस निकालने से का उता है कि अपका फेस फुड़ा सा फ्रेंग बिल जाता है जिसे कि आपका है इस्टाइल और आपका फेस दोनों ही अच्छे दिखते हैं क्योट दिखते हैं बाई बाई